आपका क्या मानना है जो आज इस तरीके का ये युगा सकती इतना धना पर्दशन करी है अरपाल जी ने पड़े जोज से कहा है कि यदि हमारी बातों को नहीं माना गया तो हम आगे भी इस तरीके के अंदोलन करेंगे देखिए सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहँगा कि आज़ांगए बीजे सरकार समिधान को पूर्टए नहीं मानती है क्योंकि मोदी जी जब भी इस टेच से जब भी कोई बात कहते हैं तो सबसे पहले किते हैं हिंदुस्तान को भी नहीं है लेकिन मोदी जब भी मंसे किसी भी बात को रखते तो सब से पहले कहते हैं मेरे तो हमेशा मोदीजी और उनके चमचे वह आरसा है ऐसले पाइं तो किवल एक ही महीला का नाम हमें दिखाई देता है जिया जहासी का छूब लड़ी मरदानी वह तो जहासी वाली रानी थी लेकिन आगार फूर में हर गली में हर गली है भान किवल हमारे सम्मिधान की बतल आता है क्योंकि महीलाओं को पढ़ने पढ़ने काधिकार है 25 C चाहे ho समज arts ऐन्दर वरावरी का इस्थान है और हम लोग अच्छी तरीखेस चानते हैं प्रोजा जाते हैं आपका नाम मनुष्मर्टी की बात कर रहे हैं कि आपने मनुश्मर्ठी को पढ़ा है जी मैंने मनुश्मर्टी को पढ़ा है और उसके अंदर सबसे पहले सबसे लिखा हुआ है कि शूत्रों को ना ही शिक्षा का दिकार है ना ही समानता का दिकार है शूत्र पैरों से पैदा हुआ है यह शाप सबसे लिखा हुआ है जो मनुसमृति के अंदर अगर वह पैरों से लिखा हुआ है तो भीया साइंस कहता है कि जर्म का एगी प्रकरण होता है कि जब तक संभोग ना हो जब तक बच्चा पैदा नहीं होगा लेकिन मनस्मृति के अंदर लिखा हुआ है कि बंबाजी जो मुक्स से पैदा हुए हैं और साथ ही आशूद्र पैरों से पैदा हुआ है जितना भी व की ताकत को खतं कर दी जाती है तो युवाओ को अधर में चोड़ दिया जाएगा और समिधान को पूर्ट के पास है क्योगि वोट की ताकत एक ऐसी ताकत है जो राष्टपती के पास भी एक है और गरीब भिकारी के पास भी है और मैं यह निश्चित तोर पे कह सकता हूं क कि अगर देश केंदर वोट की राजनीति जब तक आप लोग को पूछा जाता है चाहिगो किसी समाज का हो जिस दिन वोट की ताकत को खतम कर दिया गया आपको कोई पर दगाना nova का स्वाथीन को में को हुए कर साइध में कि ने में आऩ है कि नाँ घंड नहीं होता जब के बुए नहीं होता धर्म तर्में में बड़्भार नहीं है जब तक आप सक्षा नहीं जब तक किसी स्ब्सकत फ्रट cloth tu क्योंकि इंसान को जब भूक लगती तो सबसे पहले रोटी दिखाई देती है धर्म नहीं दिखाई देता जीदन यह देश के लोग को समझ में आ गया कि आपकी जरुवत रोजगार है और शिक्षा है ओधिन धर्म अपने आप बिल्गुल खतम हो जाएगा और लोगों को खा अगर आप मनुस्मृति को लागू करना चाहेंगे तो किसी भी धर्म को सम्मान नहीं दे पाएंगे हम लोग और बागी धर्मों के लोग भ्रमित हो जाएंगे और हमारे देश के अंदर एक ऐसी इस्तिति आ जाएगी जहां केवल खून खराबा मार काट के लाबा कोई भी लोग एक बाद चारा नहीं होगा